Brought to you by Tecno Camon 30 series.
Rajasthan में कुल 25 सीटें हैं और लगातार दो चुनाव है, दो लोकसभा चुनाव में लगातार जो है भाजपा 25 के 25 सीटें जीते आ रही है। इस बार हैट्रिक होगी या नहीं होगी, इस यह कहना बहुत अत्यंत मुश्किल है, क्योंकि सट्टा बाजार के मुताबिक जो है इस बार हैट्रिक भाजपा की मुश्किल होगी, 25 के 25 सीटें शायद नहीं आएगी। हालांकि हम इसके बारे में कोई चैलेंज नहीं करते कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन जिस हिसाब से जो बातें आ रही है सट्टा बाजार के जो आकलन है उस हिसाब से भाजपा को राजस्थान में 19 से 20 सीटें आ सकती है और Congress व उसके अलायंस को आ, कम से कम 5 से 6 सीटें आने की संभावना जो है सट्टा बाजार व्यक्त कर रहा है। मैं आज कई सटोरी से मिला हूँ, कई जो पर्सनल मेरे रिलेशन है, मैं उनसे मैंने बात की है, उनसे जो मैंने पूरा एक निचोड़ निकाला है, मैं आपको उसके बारे में ये बताना चाहूँगा कि सट्टा बाजार जो कह रहा है 19 से 20 सीटें आएगी, जिसमें जो 5 से 6 सीटें जो Congress या उसके अलायंस को मिलने की संभावना है, उसमें सबसे बड़ी बाड़मेर में उलटफेर हो सकता है। बाड़मेर में जो है भाजपा को बहुत भारी नुकसान होने की संभावना है। वहाँ पे निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भी मैदान में है और Congress के उम्मीदवार बेनीवाल जो आरएलपी से आए थे, उन्होंने Congress ज्वाइन की थी, वो चुनाव लड़े थे, उनकी स्थिति काफ़ी मजबूत मानी जा रही है। हालांकि उलटफेर काफ़ी हो सकता है, क्योंकि रविंद्र सिंह भाटी को काफ़ी अच्छे मतदान हुआ है, अच्छे वोट्स मिले उनको, कई जातियों के ओबीसी है और जो है राजपूत कम्युनिटी के अलावा और भी कई सर्व जातियों ने उनको वोट दिए, तो बहुत नज़दीक मुकाबला है। हालांकि सट्टा बाजार Congress को जीत बताता हुआ मान रहा है, लेकिन मुकाबला बहुत नज़दीक है। रविंद्र सिंह भाटी भी जो है वो जीत सकते हैं, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है। ये तो अभी समय की बात है, लेकिन रविंद्र सिंह भाटी भी जो है एक बड़ा उलट फेर करके सामने आ सकते हैं। सट्टा बाजार के हिसाब से हालांकि उम्मीदवार बेनीवाल की स्थिति काफी मजबूत है, उनके भाव पैंतालीस पैसे चल रहे हैं और जो है रविंद्र सिंह भाटी का जो भाव चल रहा है वो सवा रुपये चल रहा है, जबकि कैलाश चौधरी जो है, जो भाजपा के प्रत्याशी हैं, तो वर्तमान में केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री भी है, उनका भाव जो चल रहा है तीन रुपये चल रहा है। मतलब वो उनकी जीत काफी कम मानी जाती है कि तीसरे नंबर पे रह सकते हैं। समय बताएगा, हालांकि चार तारीख को जब परिणाम आएंगे तभी स्थिति पूरी क्लियर होगी, लेकिन सट्टा बाजार के मुताबिक Congress के उम्मीदवार उम्मीदवार जो है वो जीतते हुए नजर आ रहे हैं सट्टा बाजार के मुताबिक। लेकिन जो मैंने लोगों से बात की कि रविंद्र सिंह भाटी भी कोई बड़ा उलट फेर कर सकते हैं, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और इसके अलावा जो Congress की जो सीटें जो जीतने की संभावना, जिसमें है सीकर है, झुंझुनू है, चूरू है और टोंक में भी बड़ा उलटफेर हो सकता है। दोनों के बीच में काफी कड़ा मुकाबला है। दोनों पर हरीश चौधरी जो है, सॉरी हरीश मीणा जो है Congress के और जो जौनपुरिया जी है BJP के, उनके बीच में बहुत कड़ा मुकाबला है। टोंक टोंक सवाई माधोपुर में भी जो है काफी कड़ा मुकाबला देखा जा सकता है। इसके अलावा जो है नागौर की जो सीट है, हालांकि सट्टा बाजार जो है ज्योति मिर्धा भाजपा को जीतती हुई बता रहा है, वो जीत हो सकती है, विजय हो सकती है उसकी। लेकिन हनुमान बेनीवाल जो है आरएलपी के है, वो भी बहुत उलट फेर उलट फेर कर सकते हैं। जो अलायंस के प्रति, अलायंस के जो है तरफ़ से चुनाव लड़ा है अपने आरएलपी के अपने प्रत्याशी जो है हनुमान बेनीवाल ने, तो वो भी जीत, जीतने की संभावना उनकी भी बताई जा रही है। बहुत नज़दीकी मुकाबला है, देखो कुछ भी हो सकता है। चार तारीख को मेन पड़े होंगे, लेकिन बहुत नज़दीकी मुकाबला है। इसी तरह बाकी जगह भी है, भाजपा के प्रत्याशी काफ़ी मज़बूत माने जा रहे हैं। जोधपुर से गजेंद्र सिंह का भाव पंद्रह पैसे चल रहा है जीत का, काफ़ी एकदम स्ट्रांग माने जा रहे हैं। इसी तरह बीकानेर अर्जुन मेघवाल वो भी बहुत स्ट्रांग है, जो है पाली है। इसी तरह जो जालोर की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे जो पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पुत्र वैभव गहलोत जो है वहाँ पे चुनाव मैदान में, उनकी स्थिति काफ़ी कमज़ोर मानी जा रही है। लुम्बाराम जो है भाजपा के, वो काफ़ी स्ट्रांग बताए जा रहे हैं सट्टा बाजार के मुताबिक। और हमने स्थानीय लोगों से भी बात की तो लुम्बाराम जो भाजपा की स्थिति है, उनकी स्थिति काफ़ी मजबूत मानी जा रही है। इसके अलावा तीन महिला कैंडिडेट जो भाजपा की है वो भी काफ़ी अच्छी स्ट्रांग पोजीशन में है, जिसमें गंगानगर है और राजसमंद है। गंगानगर में जो प्रियंका बेलान है वो की स्थिति भी काफ़ी मजबूत मानी जा रही है। तो इस प्रकार जो है भाजपा के तीन जो महिला कैंडिडेट्स अलग अलग है, उनकी स्थिति भी काफ़ी मजबूत मानी जा रही है। जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी चित्तौड़ से रहे, वो भी मजबूत स्थिति में है। इसके अलावा जो भीलवाड़ा में जो विधानसभा के जो पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष थे सीपी जोशी, उनकी स्थिति काफ़ी कमजोर मानी जा रही है। तो कुल मिला के मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाजपा जो है इस बार जो है हैट्रिक तो नहीं लगा पाएगी राजस्थान में, लेकिन 19 से 20 सीटें जो है भाजपा को आ सकती है, ये सट्टा बाजार का कहना है।